दिनराद जंगल राज की दुहाई देने वाले भारतिये जनता पार्टी के बिधायक की गिरफ्तारी अब किसी भी वक्त हो सकती है। महेंगा पर गया है। उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। अबास पर एक राजधारी पतना इस्तिद विधायक अबास पर छापेमारी की जा रही है। तुलसी रायक को अपहरन कर अपने कोलेस्टोर में लेकर रखा था। पुलिस को इस बात की जानकाड़ी जैसे ही मेली पुलिस अपने बल के साथ तुरंत फॉरन उस कोलेस्टोर पहुंसती है। पुलिस का ब्यान दर्ज है। पुलिस ने साथ रुपे कहा है कि जब हम वहाँ पहुंचे तो दस लोग की बीच तुलसी रायक को बैठा गया था। पूछा विडायक से तो विडायक ने साथ रुपे काया कि मामला कुछ गंभीर था। हमारी इनकी बीच पुरानी जो है नूरा कुस्ती रही है। तो यसे मैं मामले को सल्टाने के लिए इनको यहां पर राहा है। तुलसी रायका कहना है कि मुझे क्रणेट किया गया था। और पुलिस की जानकारी के नुसार अब जो है अगर गिरहतारी नहीं होती है तो फिर कुड की जबती की प्रक्रिया भी तेज कर दी जाएगी तो राजू सिंग पर कोई पहला आरोप इस तरह का नहीं लगा है इससे पहले भी आपको याद हुआ साल 2019 में जब जेडियू के पुर बिधाक हुआ करते थे दिल्ली में एक महिला को गोली लगी थी नके बंदूक से उस महिला की मौत हो गई जिसके बाद राजू सिंग की गिरहतारी होई और पुलिस ने उन्हें जेल तक भेज दिया था अब हाल के दिनों में सीयो के साथ मारपीट गाली गोलोज का मामला सामने आया था जहाँ अपने आवास पर राजू सिंग ने बुलाकर सीयो को गंदी गंदी गालिया दी मारपीट किया धमकी दी अब एक और मामला आया कि आर जेडी के नेता तुलसी डाय को अपहरन कर कदर बड़ी कि राजु सिंग इस वक्त फरार है पुलीस और उनकी खूफिया एजनसी लगतार गिराफ्तारी को लेकर लगी हुई है हर सम्मप्रयास की अगारा है अगर गिराफ्तारी नहीं होती है तो फिर कुरकी जबती भी राजु सिंग का हो सकता है